Bearing यह एक ऐसी चीज़ है जो बच्चों के टॉयज़ या तो फिर आपके घर के होम अप्लायंसेस से लेकर बड़े से बड़े हेवी इक्विपमेंट में यह bearing यूज़ होती है। बिना यह bearing के कोई भी इक्विपमेंट या तो फिर मशीन फंक्शन नहीं कर सकता है। सो फ्रेंड्स, क्या आप जानते हो कि ये bearing जो है वो क्या होता है, कैसे बनता है और यह bearing कैसे फंक्शन करता है, Work करता है, उसके बारे में? तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो, सबसे पहले यह जो है वो bearing की आउटर रिंग है और उसके अंदर की साइड कुछ इस तरह से ग्रूव बनाया रहता है। बाद में जो सेकंड पार्ट है वो है इनर रिंग, जो कुछ इस तरह से दिखती है और यह इनर रिंग के बाहर की साइड पे कुछ इस तरह से ग्रूव बनाया रहता है। सो फ्रेंड्स, आउटर रिंग है उसके अंदर की साइड ग्रूव बनाया रहता है और इनर रिंग है उसके ऊपर की साइड कुछ इस तरह से ग्रूव बनाया रहता है। फिर नेक्स्ट उसके बाद में ये जो है वो स्टील बॉल्स है जो दोनों रिंग के बीच में लगाया जाता है और लास्ट में ये जो दोनों चीज जो है उसको बोलते हैं बॉल केजेस। अब चलिए देखते हैं कि bearing की असेंबली कैसे होती है। सो, सबसे पहले ये आउटर रिंग है जिसके इनसाइड स्टील बॉल्स को कुछ इस तरह से लगा दिया जाता है। फिर उसके बाद इनर रिंग को प्लेस किया जाता है और फिक्स किया जाता है कुछ इस तरह से। बाद में जो बॉल्स है उसको प्रॉपरली पोजीशन किया जाता है। सो फ्रेंड्स, इतना देखने के बाद आप समझ ही गए होंगे कि आउटर रिंग के अंदर की साइड और इनर रिंग के बाहर की साइड जो ग्रूव दिया रहता है वो बॉल्स को रोटेट होने के लिए पाथ प्रोवाइड करते हैं। फिर लास्ट में यह दोनों केजेस को कुछ इस तरह से दोनों bearing के साइड्स में लगा दिया जाता है और हमारा पूरा bearing तैयार हो जाता है। अब फ्रेंड्स, वर्किंग समझने से पहले हम यह बात कर लेते हैं कि bearing का यूज उस जगह पे किया जाता है जहां पे एक पार्ट स्टेशनरी हो और दूसरा पार्ट रोटेशनल हो। सो उन दोनों पार्ट्स के बीच में फ्रिक्शन, हीटिंग और वो पार्ट का वियर एंड टीयर कम करने के लिए हम bearing का यूज करते हैं। तो चलो ये सारी चीज़ हम कैसे कम कर सकते हैं और bearing का फंक्शन यानी कि bearing का वर्किंग कैसा होता है वो एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। सपोज यह एक सीलिंग फैन है जिसमें हम यह स्टेटर पार्ट है जो ऑलवेज स्थिर या तो फिर स्टेशनरी रहता है और दूसरा यह फैन का हब जो रोटेटिंग पार्ट है जिसको रोटर भी बोला जाता है। सो स्टेटर एंड रोटर दोनों के बीच में कुछ इस तरह से bearing लगाया जाता है।
सो, यहाँ पे bearing का जो इनर रिंग है वो स्टेटर के साथ कनेक्टेड है, यानी कि जो इनर रिंग है वो फिक्स रहेगा और जो आउटर रिंग जो है वो रोटर के साथ यानी कि फैन के हब्स के साथ कनेक्टेड है। सो आउटर रिंग जो है वो रोटेट होगा। So now suppose so now suppose fan को ऑन किया जाता है, तो जैसे ही फैन को ऑन करते हैं तो फिर ये फैन का जो हब है या तो फिर रोटर पार्ट है वो रोटेट होना स्टार्ट करता है। तो जैसे ही ये रोटेट होना स्टार्ट करता है सो उसके साथ कनेक्टेड ये जो bearing की आउटर रिंग है वो आउटर रिंग भी रोटेट होना स्टार्ट करती है। और ये आउटर रिंग जो है वो आउटर रिंग और इनर रिंग के बीच में ये जो बॉल्स है वो भी रोटेट होते हैं। सो यहाँ पे इनर रिंग जो है वो फिक्स रहती है क्योंकि वो स्टेशनरी पार्ट के साथ कनेक्टेड है, बट वो जो रोटर को जो रोटेट करवाती है वो ये बॉल्स और ये आउटर रिंग जो है उसकी हेल्प से जो पूरा रोटर जो है वो रोटेट होता है और जो stationary part and rotating part है उन दोनों के बीच में फ्रिक्शन, हीटिंग एंड पार्ट का वियर एंड टीयर कम करता है। क्योंकि गाइज अगर हम fix part and moving part या तो फिर fix part and rotating part के बीच में bearing नहीं होगा तो क्या होगा कि दोनों मेटल डायरेक्टली एक दूसरे के कांटेक्ट में आएगी और ये दोनों मेटल पार्ट जो है वो हेवीली फ्रिक्शन हो गए। और जैसे ही वो हेवीली फ्रिक्शन हो गए तो क्या होगा कि वहाँ पे very high amount of energy heat produce होगी, साथ ही में very high amount of friction भी प्रोड्यूस होगा और उसकी वजह से क्या होगा कि वो मेटल जो है वो वियर एंड टीयर हो जाएगा। तो ये जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन जो है वो bearing ने निकाला है कि bearing लगाने से हम ये सारी चीज़ें जो है वो निग्लेक्ट कर सकते हैं और स्मूथली इक्विपमेंट को फंक्शन करवा सकते हैं। तो कुछ इस तरह से bearing जो है वो Work करता है। Thank you friends, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। सो ऐसे ही 3D video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।